हेलो नमस्कार, Sheela Fashion Boutique में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बिल्कुल सिंपल जो पजामा होता है ना वो सिखाऊंगी, ठीक है। और बिल्कुल आसान है ये, एक बार देखोगे तो कभी नहीं भूल पाओगे। ये हमारी लेंथ है, इसकी लंबाई है थर्टी सेवन, इसमें हमने चार ऐड कर लिया, फोर ऐड होने के बाद ये हो गया फोर्टी वन, ठीक है। इसकी फोर्टी वन की हमारी लेंथ देखते हैं और हमने देखना है हमारी कमर कितनी है, ठीक है। हमारी कमर है नौ की, दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे इसमें हम ग्यारह। पजामे में हमने थोड़ा सा लूज चाहिए होगा तो उसमें हम बारह लेंगे, ठीक है। तो ये बारह और दो इंच हमने इसमें एक्स्ट्रा लेना है चौदह। जो हमारा कपड़ा है ना ये चौदह का लेंगे अब हम, चौदह की ये ये चौड़ाई चौदह तक की लेनी है हमने। अब इसको देख लेंगे ये है कितनी, ऊपर से और नीचे दोनों से देखिए। यहाँ पे हमने निशान लगाना है चौदह पे, ठीक। ये हमारा है बिल्कुल सिंपल पजामा, ठीक है। सिंपल पजामा, ये हमारी छत्तीस की कमर थी, ठीक है। ये चौथा हिस्सा कर लिया हमने इसका, तो बन गया हमारा नौ नौ और इसमें हमने ऐड करना है दो, लेकिन दो नहीं करेंगे हम, इसमें तीन ऐड करेंगे। ये हमारा पजामा है, प्लाजो नहीं है, तो तीन ऐड करेंगे तो यहाँ पे हमारा बारह आ गया, ठीक है। तो हमने ये लेना है, ऊपर की जो कमर है हमारी वो बारह की, ये ले दी हमने बारह की, ठीक है। और नीचे जो आसन लेना है वो भी बारह का लेना है, ये भी हमने बारह का ले दिया। अब इसको मिला देंगे ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे भी हमने बारह, ये बारह बाय बारह का एक बॉक्स सा तैयार हो जाता ऊपर।
ठीक है। अब हमने देखना है नीचे मोरी कितनी है हमारी। मोरी लेंगे हम सात की, तो यहाँ पे लेंगे हम साढ़े सात। इसमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, ज़्यादा करें तो एक इंच ले लो, आठ का ले लो, बस। इससे ज़्यादा हम मार्जिन नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये सीधा हमने स्ट्रेट में लेना है। हो गया नीचे का कंप्लीट। ऊपर से हमने यहाँ पे ढाई इंच कर लेंगे, ये हमारा ढाई इंच की गोलाई हो जाएगी। यहाँ पे यहाँ पे हमने सेपर को यूज करना है, हमारा सेपर स्केल होता है जो, ठीक है। ये हमारा सेपर है जो हमें इसमें हमें यहाँ पे यूज करना होता है। और ये हमारी गोलाई है, देखिए ये गोलाई ढाई की है, तो ऊपर भी हम ढाई पे ही इसको ख़त्म कर देंगे यहाँ पे गोलाई को, ठीक है। अब इसमें कोई कहीं भी कटिंग वटिंग और ज़्यादा एक्स्ट्रा निशान वगैरह नहीं लगेंगे, सिर्फ ये निशान लगना होता है। ये सिंपल पजामा है इसलिए, ठीक है। इसमें आगे पीछे का कोई पार्ट नहीं होता, ये दोनों बराबर हैं क्योंकि लेडीज़ है ये, और सबसे सिंपल यही होता है। यहाँ से इसको हम बिल्कुल एक जैसा कर देंगे। ये हमारा देखिए बिल्कुल सिंपल पजामा कट के तैयार है। अब इसकी हम सिलाई करेंगे, ठीक है। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। ये हमारा आसन है, इसको हमने पूरा खोल लिया है, ऐसे खोल के मिला लिया है। देखिए दोनों तरफ ये आसन आ गया ना, इसको हम आराम से सिलाई कर देंगे इसकी। अब देखिए ऐसे ही दूसरे आसन को भी सील देंगे, ठीक है। आसन हो गए हमारे अटैच। तो अब ये नीचे से मोरी को फोल्ड करेंगे। यहाँ पे हमने माप लेना है, यहाँ से फीते से हम दो इंच ले लेंगे, ठीक है, और उस पर कट लगा देंगे। ये, ये हमने लिया और ऐसे दो इंच है तो यहाँ पे कट लगा देंगे।
ठीक है। और एक साइड तो हो गया, दूसरी साइड भी ऐसे ही करना है हमने, दो इंच लेके कट लगा देना है। अब इसको हम फोल्ड कर देंगे, ठीक है। ये हमने मोड़ लिया, ये हमारी हो गई है मोरी तैयार। दोनों साइड से हमने मोरी को फोल्ड कर लिया है। ये हमारी रबड़ है, रबड़ डलती है हमारी जो कमर होती है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। कमर है हमारी इसकी थर्टी फोर की, थर्टी फोर की कमर है तो फिर हमको हमने इसमें जो रबड़ डालनी है वो नौ इंच कम कर देते हैं। नौ इंच कम करेंगे तो देखो ये कितनी बनती है, उसके अकॉर्डिंग हमने रबड़ को लिया है। और रबड़ लेके हमने इसको पहले तो हमने ऐसे गोलाई में सिलाई लगानी है। हो गई हमारी रबड़ तैयार। अब हमारा ये है ऊपर का जो घेर, उसको लेंगे, ठीक है। ये हमारा सीधा, इसको हम उल्टा कर लेंगे, ये हो गया उल्टा। उसको ऐसे पकड़ेंगे और उसमें इसको डाल देंगे, डाल दी रबड़। अब कहीं से भी शुरू कर लें हम, आगे से या पीछे से, ऐसे सिलाई के ऊपर रखेंगे और ऐसे दबाएंगे इसको। ये हमने एक पैर का अंदर दबाना होता है ऐसे, ठीक है। एक पैर का ऐसे हल्के हाथ से फोल्ड कर लेंगे और नीचे वाले को थोड़ा सा खींचेंगे और उसको रखेंगे। इससे हम अपने पजामे में आराम से रबड़ डाल सकते हैं ऐसे।
ठीक है, ऐसे ही पूरे घेर में रबड़ को हम डाल लेंगे आराम से खींच के। ये हो गई हमारी रबड़ तैयार, प्लास्टिक हमारी डल चुकी है। अब हमारी खाली जो सेंटर सिलाई है ना, ये लगानी है, इसको बोलते हैं फिटिंग की मशीन। बस अब ये लगाई और हमारा पजामा हो जाएगा तैयार। हमने मोरी देखनी है कितनी है इसकी, सात की तैयार करेंगे। ठीक है, सात हमारा यहाँ पे आता है, बाकी का कपड़ा ऐसे दबा देंगे। ऐसे हमने पूरे पे सिलाई लगानी है। ठीक है, ये हो गई हमारी सिलाई कंप्लीट। अब हमारा पजामा सिल के तैयार है।
ये हो गया है हमारा पजामा सिल के तैयार। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। Thank you.